एक अपने जो जो नेक्स टॉपिक है यह नेक्स टापिक है वो तिशू का है कि किशू के कि जितने भी सेल्स हैं, सबी सेल्स similar shape पर singular size पर करते हैं और यह जो किशू होता है, किशू का क्यों होता है, तो फंक्शन होता है, ़ो एक specific function होता है जैसे पिल्गे स्टासिक क्या तो पढ़ा हुआ है, कि जो सेल्स होता है, सेल्से किशू बनते हैं, तिशु से ओर्गेन्स बनते हैं और ऑउर्गेन्स से ओर्गेनल्स मनते हैं और और ऑउर्गेन्स लगती है बोड़िय। तो यहां पे जो जिसके बारे में डिस्कुसर करने हैं वो है टिशू, मतलब what is टिशू, टिशू are the group of cells that have similar structure and parallel to perform a specific function, उसो क्या बहुते हैं टिशू, और इसके ने, अगर examples देते हैं हम टिशू के लिए तो जो इसके ने, तो इसके में क्या है, कि एक जैसी cells का combination है, वहां पे आकर कोई दूसरी cells, आकर के skins का formation नहीं करीगी, लिवर है, अब अगर आप कहलें कि जो plastic surgery होती है, plastic surgery में होता क्या है, कि जब skin burn हो जाती है, तो हम body किसी दूसरे parts से या place से क्या करते हैं, कि skin को remove करते हैं, और वहां पे लाकर उसको fix करते हैं, वहां को plastic surgery करते हैं, अ कि जो आपका face है, वह burn हो गया है, और हम ऐसा करते हैं, जो plastic surgery के लिए, जो हम tissue use करेंगे, वो tissue कहां से हम remove करेंगे, वो liver से remove करेंगे, तो अब यहां पर क्या हुआ है, कि हम liver से tissue को remove कर लेंगे, पर जो skin है, skin में जो cells participate कर नहीं है, और liver में जो cells participate करने हैं, लिवर के formation में, क् तो यहां पर यहां पर तो टीशू क्या होते हैं जहां पर इस्ट्रक्शर सेम हो और उनका function क्या हो सेम हो तो वो क्या गलाएंगे वो टिशू गलाएंगे इसलिए क्या होता है कि प्लाफिक सर्जिरी पर जो होता है वो एक specific टिशू जहां पर अगर बॉडी का अपर साइड बर्न हुआ है या वहाँ एक्सिरेंट हुआ है तो क्या गरते हैं खाई कि स्किन को प्लाफिक सर्जिरी कराते हैं या चेस्ट की स्किन रिमूव करते हैं या बैक की स्किन रिमूव करते हैं हम आप गया करते हैं प्लाफिक सर्जिरी और कराते हैं अब यह हुआ कि मतलब जो एक्सिडेंट हुआ है और बॉडी का अपर पार्ट हुआ है और अधाय कर रहा है यह पॉसिबल नहीं है इससे आपको समझ में आ रहा हुआ कि एक एक्जाम्पल जो मैंने दिया है कि जो भी टिशू होते हैं वह सेल्स के सिमलर फ्रिक्चर और सिमलर क्यों होते हैं फंक्शन होते हैं अब सर्फ जो डिशू होते हैं इस पुचाइस के होते हैं फर्स होता क्लांट टिशू और सेगें नोता ऐनियुआ इसू के बारे में क्या हैं प्रीजिस्ट क्लास में क्या क्या दरेएंगे डिस्कुशन करेंगे